Hello दोस्तों, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए ऐसा फेस mask बनाने वाली हूँ कि जिससे आपके सारे दाग धब्बे, पिंपल या पिगमेंटेशन, tan की कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो सारी प्रॉब्लम्स आपकी ये वीडियो में दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें मेन जो इंग्रेडिएंट्स है वो है आ, संतरे के छिलके। तो मैंने यहाँ पे वन के जी संतरे लिए हैं और इसके जो छिलके आते हैं इसे मैंने धो के लगभग पाँच से छः दिन तक कड़ी धूप में इसे मैंने सुखाया है। तो ये जो संतरे के छिलके होते हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट्स है इस mask को बनाने के लिए। ये जो संतरे के छिलके होते हैं उसमें क्लींजिंग होता है, एंटी फंगल होता है और एंटी बैक्टीरियल का गुण होता है। और इसमें पाया जाता है पोटेशियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम, ऐसे तत्व मौजूद होते हैं इसमें। तो ये बहुत ही अच्छे रहते हैं हमारे फेस के लिए और हमारे हेयर के लिए भी ये बहुत अच्छे रहते हैं। अगर हेयर का ग्रोथ आपका अच्छा नहीं हो रहा है तो भी आप इसको सुखा के इसकी पेस्ट बना के उसे लगा सकते हो अपने सिर पे। तो इस तरह से मैंने छिलके सारे निकाल लिए हैं। इतने छिलके नहीं, मैं बहुत सारे छिलके निकालूंगी और इसे हमें सुखाना है। तो अच्छे से प्लेट लेंगे और इसमें हमें इसे सुखाना है। इसके बाद दूसरा जो मैंने इंग्रेडिएंट्स लिया है वो है नींबू। तो नींबू को हमें कैसे आ, सुखाना है, तो आप नींबू ले लो और नींबू के पानी को निचोड़ लो, मतलब कि जूस बना लो या फिर शरबत बना लो, और फिर उसका जो छिलका होता है उससे भी हमें लगभग पाँच से छः दिन तक कड़ी धूप में सुखाना है। तो ये एकदम धूप में अच्छे से सिक जाए, उसके बाद इसकी हमें पेस्ट बनानी है। संतरा का जो गुण होता है वैसे ही अच्छे अच्छे गुणों से भरपूर होते हैं नींबू के छिलके। तो नींबू के छिलके भी फेंके मत, इसे भी इस mask में हम यूज़ करेंगे। तो और जो हमें इंग्रेडिएंट्स लिए हैं वो कुछ इस तरह से है। तो यहाँ पे मैंने लिए है कुछ रोज़ की पट्टियाँ, फ्रेश जो रोज़ आते हैं मेरे गार्डन में अवेलेबल होते हैं उसकी पट्टियाँ ली है मैंने। और मैंने ली है हल्दी, जो फ्रेश हल्दी आती है उसे मैंने यूज़ किया है। इसमें हल्दी के टुकड़े को मैंने इस तरह से काट लिया है, उसके बाद इसे भी हमें सुखाना है। और लास्ट इंग्रेडिएंट्स मैंने जो लिया है वो है पुदीना। पुदीना को भी हमें अच्छे से सुखाना है। तो ये तीनों चीज़ों को हमने अच्छे से वॉश करके फिर लिया है। तो ये हमारे ये छिलके जो लिए हैं वो सूख के रेडी हो गए हैं। इसमें आप देख सकते हो गुलाब की पत्तियाँ और जो पुदीना है और हल्दी है वो अच्छी तरह से सूख गई है। तो इस तरह से इसे हमें सुखाना है अच्छी तरह से।
तो आप देख सकते हो इसमें जो मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं वो कुछ इस तरह से है। जो हमने गुलाब की पत्तियाँ, हल्दी एंड पुदीने के पत्ते लिए थे, उसको हमने सुखा के इसमें लेना है। तो एक बाउल क्वांटिटी में मैंने इसे लिया है। ये जो हल्दी होती है इसकी जगह आप नॉर्मल हल्दी भी डाल सकते हो, लेकिन ये जो हल्दी होती है वो बहुत इफ़ेक्टिव होती है हमारे फेस के लिए। तो मैंने इसलिए इस हल्दी का यूज़ किया है। और ये जो मैंने बाउल भर के मैंने संतरे के छिलके लिए हैं जिसे हमने धो के अच्छे से सुखाए थे, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से सूख गए हैं, आसानी से ये टूट रहे हैं। तो इस तरह से हमें संतरे के छिलकों को सुखाना है। इसके बाद हमने लिए थे नींबू के छिलके, तो इसे भी हमें बहुत ही अच्छे से सुखा लिया है, आप देख सकते हो, ताकि मिक्सी के जार में ये अच्छे से पेस्ट हो जाए इसकी। तो ये बहुत ही अच्छे से सूख गए हैं और आप देख सकते हो इसमें से आवाज़ आ रही आ जाए इतना हमें सुखाना है इसे। और जो हमें इंग्रेडिएंट्स लिए हैं वो कुछ इस तरह से है। तो तीन इंग्रेडिएंट्स मेन इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं जो आपके किचन किचन में हमेशा अवेलेबल होते हैं, जिसमें है बेसन। बेसन की जगह आप चने की दाल का यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे डायरेक्टली बेसन का ही यूज़ किया है। तो मैंने वन कटोरी भर के यहाँ पे बेसन लिया है और हाफ़ कटोरी भर के मैंने यहाँ पे चावल लिया है। कोई भी नॉर्मल चावल आपके घर में जो भी चावल अवेलेबल हो उस चावल का यूज़ आप इसमें कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे कोलम चावल आते हैं वो लिए हैं आधे कप भर के। और लास्ट में मैंने जो लिया है वो है मसूर की दाल। तो ये जो मसूर की दाल होती है वो भी हमारे फेस की सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने में बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। और ये कुछ इस तरह से होती है, ऑरेंज कलर में होती है। तो आप इसे भी मार्केट से लेके या फिर आपके घर में अवेलेबल होती ही है इतनी चीज़ें। तो इतनी चीज़ों का यूज़ हम इस mask को बनाने के लिए करेंगे। तो अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार, वो भी एकदम फ्रेश और अच्छा साफ़ सुथरा जार हमें लेना है, उसमें थोड़ा भी पानी नहीं होना चाहिए। तो उसमें हम सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल देंगे, जिसमें मैंने यहाँ पे लिया है चावल और मसूर की दाल और हमने जो गुलाब की पत्तियाँ और हल्दी और पुदीने की पत्ती ली थी उसे भी डाल देंगे और नींबू जो हमने यूज़ किया है उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। तो इसे अच्छे से सुखाने का मतलब क्या है कि अगर आप इसे अच्छे से सुखाओगे नहीं तो इसकी जो पेस्ट हम बनाएंगे वो एकदम बारीक नहीं बनेगी। और बहुत ही अच्छा पेस्ट अगर आपको चाहिए तो इसे आप अच्छे से सुखा लो। और अगर आप इसे पूरे साल तक स्टोर करना चाहते हो तो इसे आप छः से सात दिन तो आराम से धूप में, कड़ी धूप में सुखाए। और सुखाते टाइम ये चीज़ याद रखें कि इस पे जो प्रदूषण होता है, जो पॉल्यूशन होता है, जिसमें धूल मिट्टी या फिर कुछ भी इसके छिलके ऊपर लगना नहीं चाहिए। तो मतलब कि इसे सुखाते टाइम आप इसे इस तरह से कवर करके रखिए कि इसके ऊपर कोई भी कचरा ना जम पाए। इस तरह से इसे हमें सुखाना है। तो पहले हमने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए। अभी एक जो आ, कप बाकी है उसे हम बाद में डालेंगे क्योंकि इस जार में ये आएगा नहीं। तो हम इसे एक बार आ, मिक्सी चला लेंगे। इसके बाद हमें जो दूसरे छिलके हैं उसे हम डाल देंगे। फ्रेंड्स, ये जो छिलके हैं वो एकदम भी ब्लेंड तो नहीं होते हैं, तो इसी वजह से मैंने इसका क्या किया है कि अच्छे से इसे ब्लेंड कर लिया है। बहुत बारीक हो तब तक हमें इसे ब्लेंड करना है। और फिर इसे मैंने एक स्टेनर की हेल्प से अच्छे से छान लिया है। तो आप देख सकते हो मैंने इसे एकदम बारीकली छान लिया है स्टेनर की हेल्प से। लेकिन इसमें से जो एक्सेस कचरा निकलता है, मतलब कचरा मतलब जो बड़ा पार्ट होता है जो स्टेनर के बाहर रह जाता है, वो ये है। तो इसे भी हम यूज़ करेंगे और ये पाउडर फॉर्म में जो हमने बनाया है उसे भी यूज़ करेंगे। ये जो हमने बनाया है जो थोड़ा बारीक नहीं है, थोड़ा दरदरा है, इसे हम अपने बॉडी scrub के लिए यूज़ करेंगे। आप अपने पूरे साल में बॉडी पे कभी भी tan की आपको कोई भी परेशानी लग रही है तो आप बॉडी scrub की तरह से इसे यूज़ करेंगे। और ये है फेस mask बनाने के लिए पाउडर। तो इसे इस तरह से मैंने पीसा है, आप देख सकते हो। अभी इसमें हम लास्ट इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे, तो वो है बेसन। जो हमने बेसन लिया था उसे ऐड करेंगे। अगर आप चना दाल ले रहे हो तो वो तो खुद ब खुद इसमें पीस जाएगी, तो वो अच्छे से मिक्स हो जाएगी। लेकिन लास्ट में हमने यहाँ पे लिया है बेसन, तो बेसन को अच्छे से हमें इस पाउडर में मिक्स करना है। फ्रेंड्स, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप इस फेस mask को एक बार बना के अपने हाथ या फिर अपने कान के पीछे लगा के देखेगा। अगर आपको जलन हो रही है इस फेस mask से तो आप इसे इग्नोर कर सकते हो या फिर इसे लगाना बंद कर सकते हो। आप अपने फेस की जगह आपकी बॉडी पे इसे scrub कर सकते हो। और नॉर्मल टू oilyskin, जो oilyskin वाले हैं वो इसे अच्छे से यूज़ कर सकते हैं पूरे साल तक। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में भर के पूरे साल यूज़ कर सकते हो, ये बिगड़ेगा नहीं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। आप अगर आपको कोई डाउट है तो आप इसे बना के थोड़ी सी क्वांटिटी में बना के इसे एक महीने तक यूज़ करें। उसके बाद आपका जो अनुभव है, आपके आपके बॉडी पे आपको क्या फ़र्क दिखाई दिया, आपके फेस पे आपको क्या फ़र्क दिखाई दिया, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखेगा क्योंकि एंड में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि कौन सी स्किन वाले ये फेस mask को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि आपकी स्किन कौन सी है, ऑयली है, पिंपल वाली है, tan वाली है, जो भी स्किन है आपकी, वो स्किन के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाऊंगी कि आप कैसे इस पाउडर को पेस्ट बना के इसका यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस तरह से इसे मैंने बनाया है और इसे मैंने स्टोर करा है एयर टाइट कंटेनर में। अच्छा सा एयर टाइट साफ़ सुथरा कंटेनर लेना है हमें और फिर इसे हमें साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। इससे ज़्यादा क्वांटिटी में भी आप इसे बना सकते हो। और ये जो scrub मैंने बनाया है उसमें आप पानी डालो या फिर गुलाब जल डालो और फिर पूरी बॉडी को scrub कर सकते हो। ये इतना scrub जो मैंने बनाया है वो आपको तीन से चार दिन या फिर आप अगर थोड़ा सा यूज़ करते हो तो पूरे एक वीक तक आपको आराम से चलेगा। और ये जो फेस mask है वो आपको पूरा तीन से चार महीने तक आराम से चलेगा इतनी क्वांटिटी में जितना हमने बनाया है। अगर आपको साल भर का बनाना है तो आपको जो इंग्रेडिएंट्स लिए हैं उसमें थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा करके आपको इसको बनाना है। तो फ्रेंड्स, ये जो scrub है वो आपको पूरी बॉडी के बॉडी के ऊपर लगाना है। आपकी बॉडी जहाँ पे आपको लग रहा है कि वहाँ पे आपको बहुत ब्लैकनेस हो गई है तो वहाँ पे आपको इसे लगाना है, थोड़ा सा मसाज करना है, पाँच से छः मिनट तक इसे मसाज करना है और फिर इसे हमें थोड़ी देर मतलब पंद्रह मिनट तक सुखाने देना है और उसके बाद हमें पानी से या फिर साबुन पानी से इसे निकालना है और फिर साबुन से नहाना है। आपकी जो बॉडी है एकदम स्मूथ और शाइनी हो जाएगी और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देता है ये जो mask है वो। तो ये फेस mask जो है उसे आप आ, कौन सी स्किन वाले हैं वो स्किन अलग-अलग तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। तो हम पहले बात करेंगे oilyskin वालों के लिए। oilyskin वाले इस फेस mask में दही या फिर गुलाब जल या फिर मिल्क का यूज़ करके इस फेस को लगा सकते हो। दूसरा है dullskin. स्किन वाले इसमें शहद या फिर मिल्क का यूज़ करके लगा सकते हैं। तीसरी है pimplewaliskin. स्किन वाले लोग इसमें नीम का पानी या फिर गुलाब जल यूज़ कर सकते हैं। tanning वाले स्किन वाले यहाँ पे दही या टमाटर का रस को यूज़ कर सकते हैं और दाग धब्बे वाले स्किन वाले नींबू का रस का यूज़ कर सकते हैं।
शहद या फिर ग्लिसरीन को भी ऐड करके आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से सारे स्किन वाले इस mask का फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन सेंसिटिव स्किन वाले एक बार इसे बना के चेक कर लिए, कर लीजिए, उसके बाद ही इसका यूज़ करें। आशा रखती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड share करिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और मेरी चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सपोर्ट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरी इस चैनल को। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then tata bye bye and thank you so much for watching my video viewers. Bye bye.